नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पीसी एंब डिजिटल गुरुकल पर तो बच्चों आज हम लोग बात करने वाले हिमाचल प्रदेश के अंदर जो रीसेंट नोटिफिकेशन आया है कि नोटिस फॉर मोपा प्राउंड ऑफ इसमें फिलिंग ओफ वेकेंट सीट्स होने वाली हैं गौर्मेंट मेडिकल कॉलोजिस की तो क्या नोटिस से आईए बच्चों पढ़ लेते हैं तो भी नोटिस कुछ इस प्रकार है ये की परसुएंट तो वेकेंट सी पोजिशन रिसेट फॉर्मेंट मेडिकल कॉलोजिस इंटरस्टे एंड केंडिडेट साप्र पर देप्रोविजीन वोज नेम्स आर फिगर दर रिक्विएस्ट तो अप्लाई ओन-लाइन जिन लोगों के नाम लिस्ट में हैं जो लिस्टेक नीचे भी अटाज़्ट हैं वोन लोगों से रिक्विस्ट की जाती कि वो अप्लाई करें ओनलाइन मोपप राउंड काउंसलिंग के लिए इन ओडर तु फिल दे फॉर्म कोर्स एंड कोटा विद एफेक्ट फॉं 24 तु 26 यानि आप आज शाम तक यह नोटस आप अपना भर सकते हैं वेबसाइट आपके पास है ह्पी उनिवर्सटी.ac.in या ह्पी ओनलाइन काउंसलिंग.co.in में से किसी भी एक वेबसाइट पर आप जाकर यह कर सकते हैं इंक्लूडिंग तु फिल अ बेकिंग सेट इन ड्रॉपक केजल वेकेंसी अपस में अभी यहां पर एक कॉलेज से दूसरे कॉलेज में अप एक्सचेंज नहीं कर पाएंगे. सिर्फ जो सीटे खाली रह गी है वो फिल अप होंगी. यहने अपग्रेडेशन कम चांस हैं. एक कॉलेज से दूसरे कॉलेज में अलाओड तो अभी देखो अगर आप मेडिक डेंटल से मेडिकल कॉलेज में जाते हैं तो वो अलाओड बाकी चीज़ अलाओड नहीं हैं. डिटेल्स जो है वेकेंसी की कुछ इस परकार हैं कि आईजीम से शिमला में एक सीट से डूल कास्ट की बच्ची हुए और PWD कैंडिकेट की और CH of JN के माइगरेंट जो है उसके एक सीट डॉक्टर RPGMC टेंडा में बच्ची हुई है. अगर सीट ऑफ परसन वीडिसेबिलिटी एस ओन अभो शेल भी अगर कैंडिट आपको नहीं मिलता है तो वो सीट जो है आपको कनवर्ट करनी होगी जनरल कैटेगरी में यह आपको ध्यान रखना है यह नोटिस दिया गया है ठीक है जनरल कंबाइड मेरिट लिस्ट ऑफ कैंडिट जो है जो है उसी साफ से होगा वो बात अपनी बिलकुल सही है कैंडिट को सीट जो है कब मिलेगी कैंडिट को सीट 28 तारीक को मिलेगी और उनको 30 तारीक तक कॉलेज जॉइन कर लेना है अगर नहीं करते हैं तो उनकी सीट कैंसल मानी जाएगी ठीक है Candidate can fill the choice of colleges, courses, quota which are not reflecting in the vacancy position क्योंकि आप ऐसा मत सोचेगा कि मेरे को तो जनरल में कोई CT नहीं दिख रही है तो मैं क्या कर आप apply कर सकते हैं because seat कभी भी अराइजिक कर सकती है ठीक है Therefore candidates advise to fill the preferences as per their choice of maximum colleges आपको भरने है seat जो होगी mop up round में वे locate होगी as per availability of seat per married come basis इसके आदि आपके सामने list आजाएगी दोस्तों अगर आप एक पेज आगे जाते हैं तो this is the list जो आप देख सकते हैं पूरी list है इमाचल परदे स्टेट के कौन कौन बच्चे है category rank किस बच्चे की क्या है neat all India rank क्या है वो सारी चीज़े यहाँ पर 385 नंबर है किसी बच्चे के डॉक्टर आजे शर्मा जिनके फादर है भावया शर्मा किसी बच्चे के single girl child है जिनकी rank 1 है आस्था इस तरीके से आप पूरी list यहाँ पर यह चेक कर सकते हैं कि आपको पूरी list state quota state, quota hp state पूरी list आपको 175 pages की provide करी गई है आप अपना नाम इसमें जो है धूंड सकते हैं किसी को अपना नाम पता करना है है या नहीं तो उमसे पूछ भी सकता है वरना इस पूरी list को जो उपर website दी गई थी वहाँ सर जाकर भी हम लोग cross verify अराम से कर सकते हैं कौन सी website दी थी थी बच्चो hp.ac.in या onlinecounseling.co.in उसके बार देखे candidates participating in the mop-up round of online counseling for admission to this उनको token amount जो है वो दुआरा जमा करना होगा while filling their online counseling forms filling which no sheets shall be allocated to them और अगर आप ऐसा नहीं करते हैं तो आपको एक provision है कि आपको कोई भी seat क्या हो allocator ना की जाए तो यह आप ध्यान रखेगा कि जो भी वहाँ पर online में आपके सामनी information आएंगी ठीक है वो आपको ध्यान देनी है जो fees वगएरा वो deposit करनी है हाला कि जिन candidates को already admission हो चुका है private medical colleges में dental colleges में या जिनको fees token amount deposit हो चुका है लिकिन second round लेकिन उनको कोई seat allocate नहीं हुई है तो उनको दुबारे से पैसे भरने की ज़रूरत नहीं है token amount जो भरना है वो कितना भरना है तो government medical college के लिए 10,000 भरना है normal categories को SCSTOBC को भरना है 5,000 ठीक है candidates will be located seats during this course token amount की fees उनकी tuition fee में adjust कर दी जाएगी वो जिनको lot नहीं होगी token amount fee shall be refunded उनको refund कर दिया जाएगा ठीक है आप सारी choices को ध्यान से भरियेगा आप इस number पर contact कर सकते हैं notice for filling up of vacant seats जो है वीडेस courses की वो भी separately issue किया जाएगा notice तो भी इसके बाद ही आपके सामने बुरी नियुत है ही प्लिच्छ बाद है कर दो हो भी आखरी साथ चार्थ